रादे रादे दोस्तों आज हम बनाएंगे कुरूरू की सबजी वीडियो देखने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए सबजी बनाने के लिए हमने धाई सो गराम कुरूरू लिया है खड़ाई में हमने दो चमच तेल डाला है तेल गरम हो गया है अब हम इसमें आदा चमच जीरा डाल देंगे जीरा लाल हो जाएगा फिर हम इसमें तीन कटा हुआ हरा मिर्च डालेंगे मिर्च थोड़ा सा सौत्ते कर लेंगे उसके बाद हम इसमें आदा थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे हल्दी को हम मिला लेंगे उसके बाद हम इसमें कुनुरू डालेंगे अब हम इसे चलाएंगे हल्दी डालने से सबजी में कलर बहुत अच्छा आता है और देखने में भी अच्छा लगता है कुनुरू को हमने अच्छे से मिला लिया है अब इसे हम ढख देंगे चार से पास मिनिट के लिए अब हम एक बार चेक कर लेते हैं सबजी बहुत अच्छे से पक रही है अब हम इसमें दो कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे फिर हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे और हम इसे अच्छे से मिला लेंगे फिर हम दो से तीन मिनिट के लिए फिर ठक देंगे एक बार और चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं फ्रेंस की सबजी में कलर बहुत अच्छा आया है अब हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारी सबजी पक चुकी है और बहुत अच्छे से पकी है तो आप इस तरह अगर सबजी बनाएंगे तो रोटी के साथ, पराठे के साथ, पोड़ी के साथ और दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं खाने में बहुत अच्छी लगती है एक बार इस तरह सबजी जरूर बनाईएगा तो इस तरह सबजी आप बनाईए, खाईए और कमेंट में बताएए कि आपको सबजी कैसे लगी अगली वीडियो में फिर मिलते हैं बाबाए